हेलो एवरीवन, आज है वेडनेसडे और मैं हाजिर हूँ आज की स्पेशल वीडियो लेकर हैशटैग Mera Sawal में, जहाँ पर मैं जवाब देती हूँ आपके पूछे गए सवाल का। अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। मेरी Email Id है diltalksdaily@gmail.com या फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। आज का जो सवाल है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा है। जो आज का सवाल है वो ये कि क्या आपको अपने fiance से बात करनी चाहिए? दूसरा, क्या आपको अपने fiance से या फिर हस्बैंड से अपने पास्ट के बारे में बता देना चाहिए या फिर नहीं चाहिए? करेंगे आज इसी बारे में बात। शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, पहला जो सवाल है वो ये कि क्या आपको अपने fiance से बात करनी चाहिए, अपने इंगेजमेंट के बाद बात करनी चाहिए? तो मैं कहूँगी बिल्कुल। आपको सिर्फ बात ही नहीं करनी चाहिए, आपको कुछ मीटिंग्स भी करनी चाहिए। और पेरेंट्स से कहूँगी कि प्लीज़ अपने बच्चों को आप अलाउ करें कि वो अपने fiance से मिलें। देखिए, कुछ महीने बाद तो उनकी वैसे भी शादी होने ही वाली है। बेटर है कि शादी से पहले आप दोनों एक दूसरे को जान ले, पहचान ले। इससे क्या होगा कि आप थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाएंगे, थोड़ा सा जान पहचान बढ़ जाएगी। और जब आप एक दो मीटिंग्स करते हैं तो एक दो मीटिंग्स में तो सामने वाला आपके आगे सिर्फ अच्छा ही बनकर दिखाता है, वो अपनी अच्छी साइड दिखाता है। जब आप थोड़ा ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं तब आपको एक्चुअली पता चलता है कि सामने वाले का नेचर कैसा है, बिहेवियर कैसा है। सो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कहीं सामने वाले के अंदर कुछ ऐसी कमियां तो नहीं जिसकी वजह से आप उसके साथ शादी ही नहीं कर सकते हो, जिसकी वजह से आपकी लाइफ ख़राब हो जाएगी। कुछ ऐसा होगा तो आपको पता चल जाएगा, और ऐसा नहीं होगा तो भी आपको पता चल जाएगा। बात करेंगे तो आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। जब नए घर में जाएंगे तो आपको वहाँ पर अजनबी फील नहीं होगा, अकेला फील नहीं होगा, आप ज़्यादा खुश होंगे, ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे, थोड़ा जल्दी से एडजस्ट कर पाएंगे। कुछ लोगों का मानना है कि बात करने से इंगेजमेंट टूट जाती है, रिश्ते नहीं होते हैं। सो, जो इंगेजमेंट बात करने से टूट जाएगी तो ऐसी इंगेजमेंट टूट ही जानी चाहिए, क्योंकि दो लोग अगर कुछ महीने भी साथ में नहीं रह सकते हैं और बात करेंगे तो इंगेजमेंट तोड़ देंगे, तो ऐसे लोग पूरी ज़िंदगी शादी कैसे चलाएंगे, ये भी तो सोचिए ना। तो कल को जब शादी टूटेगी उससे बेटर है कि ये इंगेजमेंट ही टूट जाए। सो, बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो टाइम स्पेंड करें, मीटिंग्स करें और बात भी अच्छे से करें। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि क्या आपको इंगेजमेंट के बाद या फिर शादी के बाद अपने पार्टनर को अपने पास्ट के बारे में बताना चाहिए या फिर नहीं चाहिए। सबसे पहले तो मैं कहूँगी जब इंगेजमेंट हो जाती है तब तो अपने fiance को आप कुछ भी ना बताएं, क्योंकि वो इंसान आपके लिए नया है, आपको नहीं पता उसका नेचर कैसा है, बिहेवियर कैसा है। हो सकता है वो प्यार प्यार से आपसे पूछ ले, आप उसको ऑनेस्टी के नाम पर बता दें क्योंकि आप ऑनेस्ट रहना चाहती हैं उसके लिए, लेकिन वो इंसान फिर ये इंगेजमेंट तोड़ दे और सब लोगों के आगे आपकी सच्चाई बता दे कि आपका बॉयफ्रेंड था, इसकी वजह से वो इंगेजमेंट तोड़ रहा है। इससे आपकी बदनामी भी सब लोगों में होगी, पहला।
दूसरा, हो सकता है कि उस टाइम पर तो आपका जो fiance है आपसे कुछ ना कहे, लेकिन आफ्टर मैरिज उसका बिहेवियर आपके लिए बदल जाए, फिर वो आप पे गुस्सा करे, आपको हेट करे, वो आपको प्यार ना दे, वो वाला जो आप डिजर्व करती थी, आपको आप पे बिलीव ना करे कभी भी। सो ये सब चीज़ें शादी के बाद भी हो सकती हैं, तो कृपया करके अपने fiance को कभी भी आप ना बताएं अपने पास्ट के बारे में। दूसरी कंडीशन ये होती है कि क्या शादी के बाद आप बता सकते हैं अपने हस्बैंड को? तो एक बात बताइए दोस्तों, आपने शादी अगर कर ली है और अगर आप ये श्योर हैं कि आपका जो पास्ट है वो पास्ट है, वो प्रेजेंट में नहीं आएगा, वो फ्यूचर में नहीं आएगा, जो था वो ख़त्म हो चुका है, तो आपको क्यों बताना है अपने पति को यार? जो चीज़ ख़त्म हो गई है उसको ख़त्म होने दीजिए, उसको ज़बरदस्ती ड्रैग मत कीजिए अपने प्रेजेंट में, अपने फ्यूचर में और अपनी मैरिड लाइफ में। लेकिन आप श्योर रहिए कि जो रिश्ता आपने ख़त्म कर दिया है वो पूरी ज़िंदगी अब ख़त्म ही रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। सो इतनी ऑनेस्टी आपको दिखानी है, लेकिन अपने पति से इस बारे में बात ना करें, क्योंकि जब आप अपने पार्टनर से ये बताती हैं कि आपका पास्ट था, आप किसी को इतना प्यार करती थी या फिर ऐसा हुआ वैसा हुआ, इसके बाद हो सकता है आपका हस्बैंड आपको सपोर्ट करे, समझे और आपसे कुछ बुरा ना बोले, कुछ गंदा ना बोले, आपको समझे। लेकिन इससे कहीं ना कहीं एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट पड़ता है लड़कों के ऊपर। उनको ऐसा लगता है कि you know वो सेकंड हैं आपकी ज़िंदगी में, या फिर आप उन्हें कम प्यार करती हैं, या फिर उन्हों उनसे आपकी जो शादी है वो मजबूरी में हुई है, वो ऐसा सोचते हैं। तो ये चीज़ें वो आपको दिखाए ना, लेकिन उनके माइंड में चलती हैं। ये चीज़ें उनके दिमाग में घर बना लेती हैं कि आपने उनसे शादी मजबूरी में की है, आप उनके साथ में खुश नहीं हैं, आप उनको प्यार नहीं करती, आप ज़बरदस्ती का रिश्ता निभा रही हैं। इस तरह की चीज़ें उनके दिल में घर कर जाती हैं और वो समवेयर अपने आप को हर्ट करते हैं, दुखी रहते हैं। तो क्या आप चाहेंगे कि आपका पति दुखी रहे, या फिर क्या आप चाहेंगे कि आपका पति अपने आप को आपके बॉयफ्रेंड से कम समझे? क्योंकि आप जानती हैं कि आपके पति की वैल्यू बहुत ज़्यादा है आपकी ज़िंदगी में। इनफैक्ट हस्बैंड वाइफ का रिश्ता शादी के बाद कितना ज़्यादा डीप होता है, कितना ज़्यादा खूबसूरत होता है, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप सभी जाकर ज़रूर देखिए, उसका लिंक मैं इस वीडियो के एंड में दे दूंगी। वो देखकर आपको पता चलेगा कि शादी के बाद आपके लिए उस बॉयफ्रेंड की कोई वैल्यू नहीं रह जाती, वो इतनी छोटी चीज़ हो जाता है आपके लिए। आपके हस्बैंड आपके लिए सब कुछ होता है, और जो इंसान सब कुछ है आपकी ज़िंदगी में, तो उसको इतना भी दुख क्यों देना है? लेकिन आप श्योर होनी चाहिए कि जो आपका पास्ट है वो पास्ट ही है। ये ज़रूरी है, यही ज़रूरी है बस कि आपका पास्ट कभी भी प्रेजेंट में ना आए, सिर्फ इस चीज़ पर फोकस करें। लेकिन अगर आप वो इंसान हैं, वो लड़की हैं जिसका बॉयफ्रेंड आपको ब्लैकमेल कर रहा है, या फिर आपको डर है कि आपका पास्ट आपके पति को किसी और के थ्रू पता चल सकता है, तो आप इस बारे में अपने पति को पहले ही बता दें, क्योंकि अगर आपके पति को इस बारे में किसी और के थ्रू पता चला तो आप उसका ट्रस्ट खो देंगे, विश्वास खो देंगे, फिर आपका हस्बैंड आप पे कभी भी बिलीव नहीं करेगा। सो, अगर ये चांसेस हैं कि आपके हस्बैंड को इस बारे में किसी और से कभी भी पता चल सकता है तो आप ये चीज़ पहले ही बता दें। सो, ये कुछ कंडीशंस हैं जिसके अकॉर्डिंग आपको ये डिसीजन लेना है कि आपको बताना है या फिर नहीं बताना है, और अगर बताना है तो कैसे बताना है। होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मेरा नाम है उषा कुशवाहा, आप देख रहे थे diltalks.